सबसे पहले हमने निम्बू को यहाँ पे काट लिया है और साथ में निम्बू और अद्रक को मिक्स किया है और मोसम भी थोड़ा सा खराब हो चुका था पहले बट अब धीरे-धीरे साफ होने रगा है सुखे गाइस गुड इबनिंग कैसे आप सभी आयोब सब बढ़ी आउंगे मैं भी ठीक हूं और गाइस अभी इबनिंग के चार बज रहे हैं और आज है शनिवार आज मैं आपको स्पैसल एक पहाड़ी रेस्पी के बारे में बताने जा रहा हूं वो है पहाड़ी अचार औ बिंगू प्लस अद्रक प्लस मिर्ची का अचार रहने वाला है तो आज आप इसको इंज्वाई कीजिएगा आज आपको दिखाएंगे कि हम अचार कैसे बनाते हैं तो चलिए बिना किसी देर के ब्लोग को स्टार्ट करते हैं गाइस अचार बनाने से पहले आपको मैं बाह अचार बनाने जा रहे हैं तो सबसे बहले हमने निम्बू को यहां पर काट लिया है और यहां पर मिर्ची बगएरा भी हमने छोड़ छोड़ी करके काट ली है और साथ में निम्बू और अद्रक को मिक्स किया है और अभी इसको थोड़ा प्रसेस में हम कर रहे हैं कि कैसे हम चार बोग बनाते हैं तो अभी हम इसमें निम्बू निचोड रहे हैं और इसमें हमने काला नमक भी मिलाया हुआ है तो step by step हमने इसको mix कर दिया हुआ है और अभी निम्बू वगेरा निचोड रहे हैं और यहां पर हम डब्बे में डाल रहे हैं तो यह है हमारा पहाड़ी अचार तो आपको बताते हैं कि कैसे कैसे हम अचार को डालेंगे और लास तक बताएंगे आपको कि कैसे कैसे हमारा अचार बनता है तो चलिए अभी हम इसमें नेक्स प्रोसेसिंग करने वाले वह है चीनी की है चीनी डालने से क्या तक ही यह जो मिर्ची यह ग्रीन दी रहती है अब हम हमक मिर्ची करने मीकिसिंग कर रहे तक हम इसको touch में यह जो अचार बने गाएं है यह तीन दिन बाद होता है और पहाडी में तो लोग खुद ही बनाते हैं इसको और हेल्थ के लिए इसलिए अच्छा होता है कि यार नीम्दू पाने से महारा जो होता है मुतलब फून बगएरा जो होता है वो साफ रहते हैं और भूक बगएरा भी खुलती रहती है इससे और कब्जी जैसी परशानी के भी बच गई है गाइस कमेंट करके बताना कि आपको अचार बनाने की जो बीदी है वो कैसी लगी अगर आप भी घर वैठे वैठे अचार बनाना जाते हो तो आप बना सकते हो और काफी स्वादिष्ट अचार होता है यह तो अभी इसमें थोड़ा से नमक कम पड़ गया थ तो अभी हम यहां पे नमक डाल रहे हैं साथ में हमने मसाली दानी भी रखी हुई है अभी हम इसको मिक्स करेंगे और थोड़ा सा इसमें भाइट नमक और ब्लैक नमक भी इसमें डाल दिया हुआ है जिसको में पहाडी में बोखते हैं गुम्मा लोन सो फाइनली दोस्तों अभी हमने अचार को मिक्स करके हमने इस डब्ले में डाल दिया है अभी हम इसको तीन दिन के लिए धूप में रख देंगे और तीन दिन के बाद जो हमारा अचार है वो रडी हो जाएगा आज के इस व्लोग में मैंने आपको बताया कि पहाडी अचा अचार को बनाएंगे अगर आपने घर पे अचार बनाना होगा तो स्टेप बाइस तरीके से अचार को बना सकते हैं अक्सर हमने पुराने टाइम में देखा हूगा कि हमारे जो बुजूर्ग होते थे थे अपने जो पुराने डिब्बे बगएरा बरतमान बोलते थे उसको तो यार अगर हम इस कल्चर को बनाए रखेंगे तो काफी अच्छा रहेगा जो अपने हाथों से बनाए गई चीजी होती है आज भी हमारे हिमाचल में जो यह ट्रेडीशन आना वो आज भी चल रहा है बट कहीं कहीं पे यह ट्रेडीशन बिल्कुल ही खतम होता जा रहा है में जाट कि जो कल्चर आना पहले वड़ा वो आज के टाइम में नहीं रहा है तो मैं अपनी वीडियो के तुरू यही दिखाने की कोशिश करता हूं यार जो हमारा हिमाचल का ट्रेडीशन आना वो दुवारा से बापिस आए तो मेरा मेरा में ब्लोग बनाने का मकसद यह ह होता है कि यार हमारा जो हमारा हिमाचल का ट्रेडीशन है यानि की कल्चर है वो दुवारा से बापिस आए और लोग उसको दुवारा से फोलो करें विगोस आज के टाइम यह आपने देखा होगा कि लोग जाए-जादा मोडरन कल्चर में आते जा रहे हैं मतलत की पुरानी चीज्जों को छोड़ते जारहे हैं तो मेरा आज के इस बॉप में यही मेंसिज है कि प्लीज को फोलो करें प्ली अपनी घ्माचल है उस चीज़न को साथ लेके जलें तो आज के कीजिएगा इस ब्लोग को जा साथ लोगों तक शेर कीजिएगा और हाँ अगर आप चैनल पे नए तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा मिलते गाइस और भी ऐसे इंट्रस्टिंग ब्लोग के साथ तब तक के लिए थैंक्यी सो मच पर लोजिंग इस वीडियो हुआ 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 है